हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्पर्श PSC के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, करंट अफेयर्स के इस वीडियो सीरीज में आज हम इस सप्ताह के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो सीरीज में हम वीकली एवं monthly करंट अफेयर्स पर चर्चा करते हैं एवं प्रश्नों के माध्यम से महत्वपूर्ण तथ्यों की व्याख्या करते हैं। तो आइए बढ़ते हैं आज के वीडियो की ओर। आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में आर्थिक व खाद्य संकट के कारण आपातकाल की घोषणा की गई है? और हमारे विकल्प हैं पाकिस्तान, भूटान, नेपाल या श्रीलंका। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों, आप सभी ने बिल्कुल इस तथ्य के बारे में अखबारों में पढ़ा होगा। इस प्रश्न के जवाब की हम चर्चा करते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, श्रीलंका। तो श्रीलंका देश को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। श्रीलंका के राष्ट्रपति के द्वारा बढ़ती खाद्य कीमतों, मुद्रा मूल्यह्रास और तेजी से घटते हुए विदेशी मुद्रा भंडार को रोकने के लिए आर्थिक आपातकाल की घोषणा की गई है। बढ़ते हैं आज के हमारे दूसरे प्रश्न की ओर। हमारा दूसरा प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय मध्याह्न भोजन योजना का नाम परिवर्तित कर क्या रखा गया है? और हमारे विकल्प हैं PM Poshan, meal for students scheme, स्कूली पोषण या स्टडी विथ फूड। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number A, PM Poshan. दोस्तों, सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूलों में राष्ट्रीय मध्याह्न भोजन योजना को अब पीएम पोषण योजना के नाम से जाना जाएगा और इसमें बाल वाटिका से लेकर प्राथमिक विद्यालय के स्तर के विद्यार्थियों को कवर किया जाएगा। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है, एमसीसी कमेटी के एक निर्णय के अनुसार क्रिकेट में बैट्समैन को अब क्या कहा जाएगा? और हमारे विकल्प हैं bat human, batting person, batting man या बैटर। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बैटर। दोस्तों, एमसीसी कमेटी यानी मैरिलबोन क्रिकेट क्लब, ये एक बहुत पुरानी कमेटी है। इनके एक निर्णय के अनुसार क्रिकेट में बैट्समैन को अब बैटर शब्द कहकर बुलाया जाएगा। इस बदलाव को अनुमोदित करते हुए इनके द्वारा कहा गया कि जेंडर न्यूट्रल शब्द के उपयोग से क्रिकेट को एक समावेशी खेल के रूप में और मजबूत करने में मदद मिलेगी। तो ये जो आपका नया शब्द है बैट्समैन के बदले बैटर, आप इसे बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा एक पहल ड्राइव अभियान शुरू किया गया है? और हमारे विकल्प हैं स्वास्थ्य मंत्रालय, कानून और न्याय मंत्रालय, कृषि मंत्रालय या राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्रालय। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, कानून और न्याय मंत्रालय। दोस्तों, घर घर न्याय दिलाने के उद्देश्य से यह एक अखिल भारतीय अभियान है जिसे कानून मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किन्हें वायुसेना का नया उप प्रमुख बनाया गया है? और हमारे विकल्प हैं air marshal Sandeep Singh, air marshal V K Chaudhari, air marshal Pankaj Nagar या एयर मार्शल अभिनंदन। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number A, air marshal Sandeep Singh. इन्हें ही हाल ही में वायुसेना का नया उप प्रमुख बनाया गया है।
दोस्तों यहाँ पर इसी तथ्य को मैंने लिखा हुआ है, जो हमारा प्रश्न था वायुसेना के अब नए उप प्रमुख होंगे कौन? एयर मार्शल संदीप सिंह। और आप सभी को बिल्कुल पता होगा वायुसेना का नया प्रमुख बनाया गया है air marshal V R Chaudhari का। और वी आर चौधरी जी पहले वायुसेना के उप प्रमुख थे, जिन्हें अब क्या बना दिया गया है? प्रमुख बना दिया गया है। तो वी आर चौधरी जी के स्थान पर अब एयर मार्शल संदीप सिंह क्या होंगे? वायुसेना के नए उप प्रमुख होंगे। ये नियुक्ति अपने आप में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से आप इन सभी तथ्यों को बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन ने किस देश को संगठन में नौवें सदस्य के रूप में शामिल किया है? और हमारे विकल्प हैं भारत, ईरान, नेपाल या चीन। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी ईरान। दोस्तों इस संगठन को शॉर्ट में एससीओ कहा जाता है, अर्थात शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना वर्ष 2001 में 15 जून को की गई थी और इसका मुख्यालय चीन के बीजिंग में स्थित है। इसके पूर्व में 8 सदस्य देश थे और नौवें सदस्य के रूप में हाल ही में ईरान को सम्मिलित किया गया है। दोस्तों इस संगठन में जितने भी सदस्य देश हैं उन देशों की अगर हम बात करें तो ये सभी देश विश्व की 40% जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं और जीडीपी की अगर हम बात करें तो ये प्रतिनिधित्व आता है आपका 20%। तो इस तथ्य को आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से किन्हें संयुक्त राष्ट्र संघ में एसडीजी एडवोकेट बनाया गया है? और हमारे विकल्प हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, हरीश साल्वे, कपिल सिब्बल या कैलाश सत्यार्थी। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number D Kailash Satyarthi. दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ ने नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित कैलाश सत्यार्थी को एसडीजी एडवोकेट बनाया है। वह संयुक्त राष्ट्र संघ के सतत विकास लक्ष्य को वर्ष 2030 तक हासिल करने में भूमिका निभाएंगे। दोस्तों डॉक्टर कैलाश सत्यार्थी के बारे में आप बिल्कुल जानते ही होंगे। इन्हें बाल दासता को समाप्त करने और बच्चों के गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के अधिकारों के लिए वैश्विक आंदोलन के निर्माण में अग्रणी भूमिका रही है और इसी क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए इन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे Globe Oil life time achievement award 2021 से सम्मानित किया गया है? और हमारे विकल्प हैं रवीश कुमार, अमिताभ बच्चन, दिनेश सहारा या नितिन गडकरी। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number C Dinesh Sahara. दोस्तों दिनेश सहारा जी को खाद्य तेल उद्योग में उनके अनुकरणीय योगदान के लिए Globe Oil India life time achievement award 2021 से सम्मानित किया गया है। पीली क्रांति का नेतृत्व करके श्री सहारा ने मध्य प्रदेश को भारत के सोया कटोरे में बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि मध्य प्रदेश राज्य में सोयाबीन का उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में होता है, इसलिए मध्य प्रदेश को देश का सोया राज्य के नाम से भी जाना जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा नौवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राज्य जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 की मेजबानी करेगा? और हमारे विकल्प हैं गुजरात, ओडिशा, महाराष्ट्र या तमिलनाडु। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी ओडिशा।
दोस्तों, इस चैंपियनशिप का आयोजन 24 नवंबर से 5 दिसंबर तक उड़ीसा के भुवनेश्वर स्थित कलिंगा स्टेडियम में किया जाएगा और इस प्रतियोगिता में कुल 16 देश भाग लेंगे। हमारा दसवां प्रश्न है, हाल ही में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किन्हें चुना गया है? और हमारे विकल्प हैं Amrit Jai Ghosh, P Martin Joseph, Ajay Mehta या अविक सरकार। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number D Aveek Sarkar. इन्हें ही हाल ही में पीटीआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और ये आगामी दो वर्षों के लिए प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के पद पर बने रहेंगे। हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, हाल ही में भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण ने अपने नए प्रकाशन प्लांट डिस्कवरी 2020 में देश के वनस्पतियों में कितने नई प्रजातियां जोड़ी हैं? और हमारे विकल्प हैं 267, 159, 354 या 401। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 267। दोस्तों, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण ने अपने नए प्रकाशन प्लांट डिस्कवरी 2020 में देश की वनस्पतियों में दो सौ सड़सठ नई प्रजातियां जोड़ी हैं। इससे पहले जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन ने वर्ष 2030 तक प्रकृति का प्रबंधन करने के लिए विभिन्न स्रोतों से विकासशील देशों को अतिरिक्त 200 बिलियन अमेरिकी डॉलर देने की मांग की थी। हमारा बारहवां प्रश्न है, हाल ही में बंगाल की खाड़ी में जन्मे नए चक्रवात का नाम पाकिस्तान द्वारा किया गया, इसका नाम क्या है? और हमारे विकल्प हैं तौकते, अम्फान, गुल आब या हैवॉक। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी गुल आब। दोस्तों, यह एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जिसका नामकरण पाकिस्तान के द्वारा किया गया है और यह चक्रवात का नाम रखा गया है गुल आब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा तेरहवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयुष्मान भारत डिजिटल स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ किस तिथि को किया गया? और हमारे विकल्प हैं 26 सितंबर 2021, 27 सितंबर 2021, 28 सितंबर 2021 या 29 सितंबर 2021। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 27 सितंबर 2021। हमारा चौदहवां प्रश्न है, गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर निम्न में से किन्हें नियुक्त किया गया है? और हमारे विकल्प हैं विभावारी दवे, संगीताबेन पाटिल, नीमाबेन आचार्य या गीताबा जडेजा। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number C Nimaben Acharya. इन्हें ही गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर के रूप में नियुक्त किया गया है। हमारा पंद्रहवां प्रश्न है, हाल ही में किसने द फ्रैक्चर्ड हिमालय नामक पुस्तक लिखी है? और हमारे विकल्प हैं अरुंधति रॉय, निरुपमा राव, अमिताभ घोष या अमर्त्य सेन। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों option number B Nirupama Rao. आज का हमारा सोलहवां प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा वर्ष 2030 तक कितने हजार अरब डॉलर के निर्यात का लक्ष्य रखा गया है? और हमारे विकल्प हैं 2000 अरब डॉलर, 2500 अरब डॉलर, 3000 अरब डॉलर या 3500 अरब डॉलर। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 2000 अरब डॉलर। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, तो इंतजार कीजिए हमारी अगली वीडियो का। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।